पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि DSLR और मिररलेस में क्या diffrence है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि full frame और APS-C sensor क्या है और दोनों में क्या diffrence है। पूरी डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे। हेलो गाइज, मैं हूं ronny thakur. बने रहिए वीडियो के अंत तक। अगर आपको भी फोटोग्राफी और सिनेमेटोग्राफी से रिलेटेड वीडियो पसंद है तो ये वीडियो आपके लिए ही है, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा फोटोग्राफी और सिनेमेटोग्राफी सीखने और समझने में। सबसे पहले अगर हम बात करें sansor की, तो sansor क्या है? चाहे आपका एक मोबाइल फ़ोन हो या फिर वो एक camera, चाहे एक्शन camera हो या फिर वो एक सिनेमा camera, DSLR हो या मिररलेस, सब में sansor ही यूज़ होता है। जो भी आप कैप्चर करते हैं, इमेज हो या वीडियो, वो sansor पे ही फॉर्म होता है। sansor के बिना ये सब कभी पॉसिबल ही नहीं है। full frame sensor क्या है? देखो, DSLR से पहले SLR camera आते थे और SLR camera में sansor नहीं होता था, उसमें एक रोल टाइप का नेगेटिव यूज़ होता था और जो भी आप इमेज कैप्चर करते थे वो रोल टाइप के एक नेगेटिव में कैप्चर होता था। टेक्नोलॉजी एडवांस हुई और मार्केट में DSLR camera आया, जिसका मतलब था digital single lens reflection. DSLR camera digital होने के कारण इसमें नेगेटिव लगाने की ज़रूरत नहीं थी, इसमें sansor यूज़ होने लगा। और जो नेगेटिव का साइज़ है 36 to 24 mm, वही सेम साइज़ DSLR के sansor में यूज़ किया जाने लगा और जिसका नाम full frame रखा गया। आज की डेट में full frame से भी बड़े sansor के camera होते हैं, मीडियम फॉर्मेट के। हेजल ब्लेड का camera हो गया, फूजी फिल्म का camera हो गया, इनमें sansor साइज़ बहुत बड़ा होता है। और छोटे मैक्रो sansor के camera भी आते हैं, बट ये प्रोफेशनल फोटोग्राफर यूज़ करते हैं, तो ज़्यादा हम इसके बारे में बात करेंगे नहीं। इस टॉपिक पे हम किसी और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आज के टॉपिक की अगर हम बात करें तो APS-C sensor क्या है। APS-C sensor full frame sensor से थोड़ा छोटा होता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा छोटा होता है, जिसके कारण हम इसे crope sansor भी बोलते हैं। इस इमेज में आप देख सकते हैं full frame sensor और APS-C sensor में diffrence क्या है। जो इमेज आप full frame के camera से लेने वाले हैं वही सेम इमेज APS-C sensor में आपको थोड़ा सा क्रॉप मिलेगा full frame sensor के कंपैरिजन में। पहले के APS-C sensor में full frame के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम क्वालिटी आपको देखने को मिलता था, बट आज की डेट में 2024 में आपको full frame और APS-C sensor के क्वालिटी में बिल्कुल भी कोई diffrence नहीं दिखेगा। थोड़ा सा आपको क्रॉप देखने को मिलेगा APS-C sensor में full frame sensor के कंपैरिजन में। बट अगर आप लो लाइट में शूट करते हैं, ऐसे सिचुएशन में full frame का camera बहुत बेटर आउटपुट देता है APS-C sensor के कंपैरिजन में। full frame का sansor बड़ा होने के कारण ज़्यादा से ज़्यादा लाइट sansor में पहुंच पाती है, जिसके कारण लो लाइट सिचुएशन में बहुत बेटर क्वालिटी आपको देखने को मिलता है APS-C sensor के कंपैरिजन में।
APS-C sensor का साइज छोटा होने के कारण लो लाइट सिचुएशन में काफ़ी कम लाइट एंटर होती है कैमरे के सेंसर में, जिसके कारण हमें क्वालिटी थोड़ा कम देखने को मिलता है और काफ़ी नॉइज़ देखने को मिलता है APS-C sensor में। बट अगर आपको कैमरे की अच्छी नॉलेज है, लाइटिंग की नॉलेज है, अच्छे फ्लैशेज यूज़ करते हैं, तो इस प्रॉब्लम को आप इजीली हैंडल कर सकते हैं और बहुत बढ़िया आउटपुट निकाल सकते हैं। ये सब तो आपको पता चल गया full frame sensor क्या है, APS-C sensor क्या है। बट आपके दिमाग में एक क्वेश्चन चल रहा होगा, full frame sensor से बढ़िया क्वालिटी भी मिल रही थी, रेंज भी अच्छा था और ज़्यादा से ज़्यादा आप एरिया फ्रेम में दिखा सकते थे, तो मार्केट में APS-C sensor वाले camera क्यों लॉन्च करने पड़े camera कंपनी को? ये रूल एक कंपनी फॉलो नहीं करती, सारी camera मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ये रूल फॉलो करती है, चाहे वो कैनन हो, निकॉन हो, सोनी हो या फिर फूजी फिल्म हो, अदर ब्रांड सब सेम रूल फॉलो करती है। ऐसा करने का सिर्फ एक रीज़न है, वो है प्राइस पॉइंट। देखो, जो full frame sensor का साइज है 36 to 24 mm, इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। full frame के एंट्री लेवल के camera बॉडी, मैं बात कर रहा हूँ ओनली बॉडी, 1.5 लाख से शुरू होता है और आप बढ़िया फीचर्स वाले full frame camera लेने की सोचेंगे तो 2.5 लाख से शुरू होके 5 से 6 लाख के रेंज में आपको camera देखने को मिलेगा। और बाद में जाके आपको लेंस भी परचेज करना पड़ेगा अपने वर्क के अकॉर्डिंग, और full frame sensor के लेंस बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं। तो सोचो कितना ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा full frame camera में। तो इसका सोल्यूशन camera कंपनी ने निकाला APS-C sensor को मार्केट में लॉन्च करके। full frame से थोड़ा छोटा बट मोबाइल से काफ़ी बेटर। मैं आईफोन और S24 ultra की बात नहीं कर रहा हूँ, उनका तो बजट ही अराउंड 1.5 लाख है।
लाख है।
सेंसर का प्राइस 40,000 से लेके शुरू होता है और 1.5 लाख के बजट तक जाता है। जो फीचर्स आपको full frame camera में 3 से 4 लाख के बजट में देखने को मिलेगा, वही सेम फीचर्स आपको APS-C sensor में 1 से 1.5 लाख में आसानी से मिल जाता है। सिर्फ सेंसर साइज छोटा होता है full frame के कंपैरिजन में, और हर कोई अफोर्ड कर सकता है, इन्वेस्ट कर सकता है APS-C sensor में। APS-C sensor के लेंस भी काफ़ी चीपेस्ट आते हैं full frame sensor के कंपैरिजन में। अगर आप भी एक बिगिनर है तो APS-C camera से अपनी फोटोग्राफी जर्नी शुरू कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और आप kon sa camera use करते हैं या फिर kon sa camera लेने की सोच रहे हैं कमेंट में बताइए। ऐसी वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में camera से रिलेटेड और एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।